एक रुपये किलो मिल रहा प्याज का भाव, लागत निकालना भी हुआ मुश्किल। दरअसल महाराष्ट्र की सोलापुर मंडी में प्याज का सबसे कम दाम रहता है। यहाँ अक्सर प्याज का न्यूनतम दाम सिर्फ एक रुपये प्रति किलो यानी सौ रुपये क्विंटल रहता है। जब आवक बहुत कम होती है तब किसानों को न्यूनतम दाम दो से तीन रुपये किलो मिलता है, लेकिन पहली बार राहुरी मंडी में भी न्यूनतम दाम सिर्फ सौ सौ रुपये क्विंटल रह गया। इसका मतलब ये है कि जितने पैसे में एक टॉफ़ी आती है, किसान उतने में एक किलो प्याज बेचने के लिए मजबूर है, जबकि उपभोक्ताओं को यही प्याज तीस से चालीस रुपये किलो पर मिल रहा है। महाराष्ट्र agriculture मार्केटिंग बोर्ड के अधिकारियों का कहना है कि 12 मार्च को राहुरी मंडी में अधिकतम दाम सिर्फ दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल रहा, तो वहीं औसत दाम एक हज़ार पचास रुपये था। महाराष्ट्र कांदा उत्पादक संगठन के अध्यक्ष भारत दिगोले का कहना है कि ज़्यादातर किसानों को न्यूनतम दाम मिलता है और उसके बाद औसत और सबसे कम किसानों को अधिकतम मूल्य मिलता है। इसीलिए हमारा संगठन लगातार कह रहा है कि किसानों को उचित दाम मिले और प्याज को भी MSP के दायरे में लाया जाए। राज्य के किसानों का कहना है कि प्याज की लागत 15 से 20 रुपए प्रति किलो के बीच आ रही है। अब अगर किसी किसान को न्यूनतम एक रुपये किलो या औसत दस रुपये किलो के रेट पर प्याज बेचना पड़े तो ये अंदाज़ा लगा लीजिए कि वह कितनी तकलीफ में होगा। औसत दाम भी इतना कम है कि उसकी लागत भी नहीं निकल पा रही। घाटे में खेती करने की वजह से महाराष्ट्र में प्याज का रकबा लगातार कम हो रहा है। किसान इसकी खेती या तो कम कर रहे हैं या छोड़ दे रहे हैं। वहीं राहुरी में जहां 12 मार्च को 12,608 क्विंटल प्याज की आवक हुई थी, तो वहीं महाराष्ट्र में सबसे कम दाम के लिए बदनाम हो चुके सोलापुर मंडी में चौंतीस हज़ार पाँच सौ दो क्विंटल प्याज की आवक हुई। इतनी बम्पर आवक की वजह से वहां पर न्यूनतम दाम सिर्फ गिरकर सौ रुपये क्विंटल रह गया और अधिकतम दाम दो हज़ार दो सौ, जबकि औसत दाम सिर्फ बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल रहा। इसका मतलब इस मंडी में भी ज़्यादातर किसानों को उनकी लागत का भाव नहीं मिल पाया। राज्य की कई मंडियों में न्यूनतम दाम एक बार फिर गिरकर दो से तीन रुपये प्रति किलो पहुंच गया है, जिसकी वजह से किसान काफ़ी परेशान हैं। Bureau report, market times TV.